नमस्कार, BYJU'S Exam Prep IAS Hindi में आपका स्वागत है। प्रस्तुत है दैनिक क्विज। पहला प्रश्न आपके समक्ष है, पेट्रोलियम कोक या फिर पेटकोक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह ठोस ईंधन है जो कच्चे तेल की ड्रिलिंग प्रक्रिया से प्राप्त होता है। इसका ऊष्मीय मान कोयले से अधिक होता है। सल्फर की मात्रा अधिक होने के कारण कोयले की तुलना में सल्फर डाइऑक्साइड का उत्सर्जन अधिक होता है। आपको ये बताना है कि इन कथनों में से कौन सा या से कथन सही है या है। केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन की एक दो और तीन। पेट्रोलियम कोक या फिर पेटकोक के संदर्भ में आप ये ध्यान रखेंगे कि यह तेल शोधन के दौरान उत्पादित कई औद्योगिक उत्पादों में से एक है। इसे बैरल ईंधन अवशेष के रूप में भी जाना जाता है क्योंकि यह एक अपशिष्ट पदार्थ है जिसे पेट्रोल जैसे ईंधन निकालने के लिए कच्चे तेल को परिष्कृत करने के बाद प्राप्त किया जाता है। यह भारत में सीमेंट, स्टील और टेक्सटाइल जैसे कई विनिर्माण उद्योगों में प्रचुर मात्रा में उपयोग किया जाता है क्योंकि यह कोयले की तुलना में काफी सस्ता है और इसमें उच्च कैलोरी मान होता है और इसका परिवहन और स्टोर करना भी आसान होता है। हालांकि पेटकोक कोयले की तुलना में कहीं अधिक शक्तिशाली प्रदूषक है और पर्यावरण और स्वास्थ्य को अधिक नुकसान पहुंचाता है। इसमें लगभग चौहत्तर हजार पीपीएम यानी चौहत्तर हजार पार्ट्स पर मिलियन सल्फर की मात्रा होती है जो उत्सर्जन के रूप में वातावरण में छोड़ी जाती है, जो वाहनों से होने वाले उत्सर्जन से काफी अधिक है। इस रूप में आप ये देख सकते हैं कि दूसरा और तीसरा जो कथन है वह सही है, हालांकि पहला कथन हमारा सही नहीं है और इस रूप में हमारा सही उत्तर हो जाएगा बी, केवल दो और तीन। आज के द हिंदू में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, गैबॉन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही है या है? यह अफ्रीका के पश्चिमी तट पर स्थित है तथा भूमध्य रेखा इससे होकर गुजरती है। यह अफ्रीकी महाद्वीप में भारत का सबसे बड़ा व्यापार भागीदार है। आपके विकल्प हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों की ना तो एक और ना ही दो। जब हम बात करते हैं गैबॉन की तो इसे आधिकारिक तौर पर गैबोनीज रिपब्लिक कहा जाता है, जो मध्य अफ्रीका के पश्चिमी तट पर अवस्थित एक देश का नाम है। भूमध्य रेखा पर स्थित यह देश उत्तर पश्चिम में इक्वेटोरियल गिनी, उत्तर में कैमरून, पूर्व और दक्षिण में कांगो गणराज्य और पश्चिम में गिनी की खाड़ी से घिरा हुआ देश है, जिसका क्षेत्रफल लगभग दो लाख सत्तर हजार वर्ग किलोमीटर है। आपको यह भी ध्यान रखना है कि जब बात की जाती है अफ्रीका महाद्वीप में भारत के व्यापार की, तो अफ्रीकी संघ, संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन और संयुक्त अरब अमीरात के बाद भारत का चौथा सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है।
अफ्रीकी संघ के भीतर भी भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदार नाइजीरिया है। इस रूप में आप ये देख सकते हैं कि इसमें पहला वाला जो कथन है वह सही है, हालांकि दूसरा वाला कथन सही नहीं है क्योंकि भारत गैबॉन द्विपक्षीय व्यापार लगभग एक बिलियन अमेरिकी डॉलर के आसपास है और भारत गैबुनी निर्यात के लिए दूसरा सबसे बड़ा गंतव्य है। इस रूप में हमारा सही उत्तर हो जाएगा ए, केवल एक। आज के इंडियन एक्सप्रेस अखबार में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, बाल मृत्यु दर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसे जन्म और ठीक तीन साल की उम्र के बीच एक बच्चे की मृत्यु की संभावना के रूप में परिभाषित किया जाता है, जिसे प्रति सौ जीवित जन्मों में व्यक्त किया जाता है। भारत ने बाल मृत्यु दर हेतु निर्धारित संयुक्त राष्ट्र सतत विकास लक्ष्य को पहले ही हासिल कर लिया है। आपको बताना है कि इन कथनों में से कौन सा या से सही है या है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, कि ना तो एक ना ही दो। बाल मृत्यु दर के संदर्भ में आप ये ध्यान रखेंगे कि इसे किसी दिए गए वर्ष में प्रति एक हजार जीवित जन्मों पर एक वर्ष से कम आयु के बच्चों की मृत्यु की संख्या के रूप में परिभाषित किया जाता है। भारत ने 2014 के बाद से बाल मृत्यु दर को कम करने की दिशा में काफी तेजी से कदम उठाए हैं, जैसे कि 2019 में यह संख्या 35 प्रति 1000 जीवित जन्म हो गई है, जबकि 2014 में यह संख्या 45 थी। हालांकि भारत अभी भी सतत विकास लक्ष्य से पीछे है, क्योंकि बाल मृत्यु दर के लिए सतत विकास लक्ष्य 2030 तक लगभग 25 मौतों तक इसे कम करना है, जबकि भारत अभी 35 तक ही पहुंच पाया है। इस रूप में आप ये देख सकते हैं कि पहला और दूसरा दोनों ही हमारे सही नहीं हैं और हमारा सही उत्तर हो जाएगा डी, ना तो एक ना ही दो। आज के द हिंदू और पत्र सूचना कार्यालय दोनों में ही इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, निपुण माइन के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है या है? यह एंटी टैंक माइंस हैं। यह इजराइल से एक प्रौद्योगिकी हस्तांतरण समझौते के तहत खरीदे गए हैं। आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, कि ना तो एक ना ही दो। निपुण माइंस अथवा निपुण खदानों के संदर्भ में आप ये ध्यान रखेंगे कि यह स्वदेशी रूप से डिजाइन की गई एंटी कार्मिक खदानों को कहा जाता है। मुख्य रूप से खदानें घुसपैठियों और दुश्मन पैदल सेना के खिलाफ रक्षा की पहली पंक्ति में कार्य करने के लिए विकसित की गई हैं। इसे विकसित किया गया है armament research and development establishment Pune स्थित डीआरडीओ सुविधा और भारतीय उद्योगों के प्रयासों से, और इसका इस्तेमाल इंसानों के खिलाफ किया जाता है, जबकि एंटी टैंक माइंस का इस्तेमाल भारी वाहनों के लिए किया जाता है। इस रूप में आप ये देख सकते हैं कि दोनों ही जो कथन है वह सही नहीं है और हमारा सही उत्तर हो जाएगा डी, ना तो एक ना ही दो। आज के इंडियन एक्सप्रेस अखबार में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है। अब हम UPSC के द्वारा 2019 में पूछे गए प्रश्न को देख लेते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक डिजिटल हस्ताक्षर है एक इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड जो इसे जारी करने वाले प्रमाणित प्राधिकारी की पहचान करता है। इंटरनेट पर सूचना या सर्वर तक पहुंचने के लिए किसी व्यक्ति की पहचान को प्रमाण के रूप में उपयोग किया जाता है कि इलेक्ट्रॉनिक दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने तथा मूल सामग्री अपरिवर्तित है यह सुनिश्चित करने का एक इलेक्ट्रॉनिक तरीका। आपको यह बताना है कि उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है या है। केवल एक, केवल दो और तीन, केवल तीन की एक, दो और तीन। डिजिटल हस्ताक्षर के संदर्भ में आप ये ध्यान रखेंगे कि एक डिजिटल हस्ताक्षर हस्तलिखित हस्ताक्षर या मोहर का डिजिटल समकक्ष है, लेकिन यह कहीं अधिक अंतर्निहित सुरक्षा को प्रदान करता है। इससे डिजिटल संचार में छेड़छाड़ और प्रतिरूपण की समस्या को हल करने का प्रयास किया जाता है। हालांकि दूसरी ओर जब हम बात करते हैं डिजिटल हस्ताक्षर प्रमाण पत्र की, तो यह एक निश्चित उद्देश्य के लिए किसी व्यक्ति की पहचान के प्रमाण के रूप में कार्य करता है। जैसे कि ड्राइविंग लाइसेंस किसी ऐसे व्यक्ति की पहचान करता है जो किसी विशेष देश में कानूनी रूप से गाड़ी चला सकता है। इसी तरीके से किसी की पहचान साबित करने या इंटरनेट पर जानकारी या सेवाओं तक पहुंचने के लिए एक डिजिटल प्रमाण पत्र इलेक्ट्रॉनिक रूप से प्रस्तुत किया जा सकता है। इस रूप में आप ये देख सकते हैं कि जो इसमें पहला और दूसरा कथन है वह वास्तव में डिजिटल हस्ताक्षर की बात नहीं करता है, अपितु इसका संबंध डिजिटल हस्ताक्षर प्रमाण पत्र से है। इस रूप में डिजिटल हस्ताक्षर के संदर्भ में केवल तीसरा ही कथन सही है और हमारा सही उत्तर हो जाएगा सी, केवल तीन। अब हम Fact of the Day यानी आज के तथ्य की बात कर लेते हैं, जिसमें हम बात करेंगे कोयला गैसीकरण प्रौद्योगिकी की, जो आज के पत्र सूचना कार्यालय में प्रकाशित हुआ है। हाल ही में केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्री ने अमोनिया या यूरिया के उत्पादन के लिए कोयला गैसीकरण प्रौद्योगिकी पर आधारित देश के पहले यूरिया संयंत्र तालचर फर्टिलाइजर लिमिटेड की प्रगति की समीक्षा की। तालचर फर्टिलाइजर लिमिटेड के 2024 में कमीशनिंग होने की उम्मीद है।
इससे कोयला गैसीकरण प्रौद्योगिकी का विषय महत्वपूर्ण हो जाता है। आपको ध्यान रखना है कि जब हम बात करते हैं कोयला गैसीकरण की, तो वस्तुतः यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें ईंधन गैस बनाने के लिए कोयले को हवा, ऑक्सीजन, भाप या कार्बन डाइऑक्साइड के साथ आंशिक रूप से ऑक्सीकृत किया जाता है। इस गैस का प्रयोग पाइप्ड प्राकृतिक गैस, मीथेन और अन्य के बजाय ऊर्जा प्राप्त करने के लिए किया जाता है। आपको ध्यान रखना है कि इस प्रक्रिया में सिन गैस का उत्पादन होता है, जो मुख्य रूप से methane, carbon monoxide, hydrogen, carbon dioxide और जल वाष्प का मिश्रण है। मुख्य रूप से सिन गैस का उपयोग उर्वरक, ईंधन, विलायक और सिंथेटिक सामग्री की एक विस्तृत श्रृंखला के उत्पादन के लिए किया जा सकता है। हमें इसके महत्व को भी समझने की आवश्यकता है। सामान्य रूप से स्टील कंपनियां अपनी निर्माण प्रक्रिया में कोकिंग कोयले का उपयोग करती हैं। हालांकि कोकिंग कोल आयात किया जाता है और महंगा होता है, अतः लागत में कटौती करने के लिए संयंत्र सिन गैस का उपयोग कर सकते हैं, जो कोकिंग कोल के स्थान पर कोयला गैसीकरण संयंत्रों से लाया जाता है। यह मुख्य रूप से बिजली उत्पादन के लिए, रासायनिक फीड स्टॉक के उत्पादन के लिए भी उपयोग किया जाता है। इसके अलावा कोयला गैसीकरण से प्राप्त हाइड्रोजन का उपयोग भी विभिन्न उद्देश्यों के लिए किया जा सकता है, जैसे कि इसका प्रयोग किया जा सकता है अमोनिया बनाने के लिए, और भारत में हाइड्रोजन अर्थव्यवस्था को शक्ति देने में भी इसका महत्व देखा जा सकता है। BYJU'S Exam Prep IAS के आज के अंक में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।